नमस्कार दोस्तों, आज मैं प्रेजेंट हूँ चार बेस्ट जो है निफ्टी के stocks यानी bluechip stocks जिनमें बाइंग का लेवल दिख रहा है और उसके क्या पोटेंशियल टारगेट हो सकते हैं और स्टॉप लॉस सारी चीज़ों का चर्चा किया जाएगा। तो चार बेस्ट स्टॉक बाइंग रेंज में आ गए हैं। पहला है आपका bajaj finance, दूसरा Asian Paint, तीसरा Nestle, चौथा IndusInd बैंक और इसके अलावा दो अन्य स्टॉक हैं जो बाइंग रेंज में आने वाले हैं, वो हैं reliance और Titan. ओके, इन छह stocks की चर्चा की जाएगी। पहले चार stocks को देखते हैं जिनमें बाइंग रेंज आ गया है। तो सबसे पहला bajaj finance का स्टॉक यदि आप देखेंगे तो bajaj finance का स्टॉक देखिए आ गया आपके बाइंग रेंज में। जब भी प्राइस सेवन ज़ीरो वन ज़ीरो के नीचे जाए तो यह बाइंग रेंज है दोस्तों। और इसका जो है सेवन ज़ीरो वन ज़ीरो से लेके सिक्स ज़ीरो फोर नाइन के बीच में जब भी प्राइस है तो आप बाइंग करके इसमें चल सकते हैं, क्योंकि यह रेंज जो है जब ये इस रेंज के अंदर आप बाइंग करेंगे तो आपको कम से कम जो है दस से चालीस परसेंट के प्रॉफिट देखने को मिल सकते हैं। अब आप कहेंगे कि ये कैसे कर सकते हैं, स्टॉप लॉस आप रख सकते हैं फाइव थ्री नाइन जीरो का स्टॉप लॉस रख सकते हैं, ठीक है। और इसके बीच में क्या कीजिए, आप अपना एस आई पी कर सकते हैं। तो थर्टी परसेंट का भी तुरंत हम लमसम करना चाहेंगे और सेवेंटी परसेंट का इस रेंज में हम एस आई पी करना चाहेंगे, ठीक है। और इसका टारगेट क्या निकल के आएगा, तो टारगेट की चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। तो हम इसके ओवरव्यू को चेक करना चाहेंगे। तो जब हम देखते हैं तो अभी आप देखिए कि bajaj finance में क्या न्यूज निकल के आ रही है, उसको चर्चा करते हुए हम आपको टारगेट की तरफ ले जाते हैं इसका। तो Bajaj Finance has been highlighted as a top Diwali stock pick by JM Financial with a target price of eight five five two. देख रहे हैं आपको लक्ष्य पचासी सौ बावन का देखने को मिल रहा है अभी bajaj finance पे। और करंट प्राइस bajaj finance का क्या था, करंट प्राइस bajaj finance का सिक्स एट नाइन नाइन है, ठीक है। तो ये न्यूज है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसके अलावा ये क्या जेएम फाइनेंशियल ने, मूडीज ने भी इसका टारगेट ठीक ठाक दिया है, मूडीज ने का भी न्यूज आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। इसके अलावा हम चर्चा करते हैं दोस्तों, इसका हम टारगेट आपको अब देखिए, एनालिस्ट जो है sixty three percent analyst buying करके कहते हैं, कह रहे हैं कि इसको चलना चाहिए। एफ आई आई की होल्डिंग जो है इस, इस क्वार्टर में बढ़ी है, प्रॉफिट स्पाइक हुआ है, ये सारी चीज़ों को देखिए आप। रेवेन्यू देखिए seven percent, more than seven percent से इंक्रीज हुआ, नेट इनकम भी इंक्रीज हुआ, बस नेट प्रॉफिट मार्जिन गिरा है, इसलिए स्टॉक में करेक्शन देखने को मिल रहा है। और जो कि यही करेक्शन जो होती है कभी-कभी बेस्ट बाइंग अपॉर्चुनिटी हो जाती है आपको स्विंग ट्रेडिंग करने के लिए या अच्छा प्रॉफिट बनाने के लिए with in the one year. तो आप देख सकते हैं बजाज फाइनेंशियल लिमिटेड का जो मिनिमम अपसाइड पोटेंशियल निकल के कितना आ रहा है, हमारे कर्सर पे देखेंगे तो सेवनटीन पॉइंट सिक्स फोर का आपको टारगेट देखने को मिल सकता है और मैक्सिमम टारगेट दस हज़ार तक के देखने को मिल सकते हैं, ठीक है।
ये रहा bajaj finance पहला स्टॉक। इसके बाद हम चर्चा करने जा रहे हैं किसका, Asian Paint का, ठीक है। तो Asian Paint को हम देखते हैं। Asian Paint के चार्ट को ओपन होने दीजिए, फिर हम इस पर अपनी राय रखते हैं। Asian Paint का चार्ट ओपन हो रहा है दोस्तों। Asian Paint भी देखिए 3068 के नीचे है, तो जब भी इसके नीचे रहे तो बाई करके चलना है। 3068 30% लमसम खरीदना है और 70% का एसआईपी खरीदना है। कहाँ तक? 2674 तक इसमें एसआईपी करना है। स्टॉप लॉस आपका क्या होगा, 2527 का आप स्टॉप लॉस रखते हैं। और इसका फंडामेंटल भी देखने की कोशिश करेंगे और टारगेट देखने की कोशिश करते हैं कि इसमें न्यूज क्या निकल चल के रही है। तो की इवेंट अगर आप देखेंगे Asian Paint में क्या हो रहा है, Asian Paint reported 25% year on year decline in net profit for April June quarter. Okay, ये आप न्यूज देख सकते हैं कि इवेंट, ठीक है, कोई नहीं। अब हम ये देखते हैं कि एनालिस्ट क्या कह रहे हैं, कितने परसेंट बाइंग करने के लिए। ये रहा आप एनालिस्ट का आप देख सकते हैं, ये इसमें बहुत ज़्यादा एनालिस्ट बुलिश नहीं है, ठीक है। लेकिन आप देखेंगे कि म्यूचुअल फंड की होल्डिंग इंक्रीज हुई है, इसमें रेवेन्यू जो है इंक्रीज हुआ है इसका। और इसके अ, अगर अप साइड टारगेट देखा जाए तो अभी भी इसमें जो है मिनिमम ये गिर सकता है 2958 तक और मैक्सिमम इसका टारगेट 3880 का आता है, ठीक है। ये बहुत अच्छा स्टॉक नहीं बनता है bajaj finance की तुलना में बाई करने का। लेकिन अगर ये प्राइस कहाँ मिले, एक बार चार्ट ओपन हो दीजिए तो मैं बताता हूँ कि इसकी बेस्ट बाइंग लेवल क्या हो सकती है। अगर ये प्राइस आपको 2674 पे मिले तो मैं कहूँगा कि वहाँ से तो ज़रूर खरीदना ही चाहिए स्टॉक को 2674 पर, ठीक है, with the stop loss of 2527। तो एक हमारा अच्छा स्टॉक क्या निकल के आया, bajaj finance निकल के आया, Asian Paint उतना अच्छा निकल के नहीं आया, ठीक है। तो कोई नहीं, हम जो है दोस्तों क्या करते हैं, अब नेक्स्ट स्टॉक को, ऐसे ही स्टॉक को देखिए जहां आपको लगे आप अपना विवेक का इस्तेमाल करते हुए इस स्टॉक को अपने रडार पे रख सकते हैं। Asian Paint के बाद जो है अब हम Nestle की बात करेंगे। Nestle में भी बाइंग लेवल निकल के आ रहा है, यानी एस टी एल ई। जिस स्टॉक में बाइंग लेवल निकल के आ रहा है, निफ्टी के जो ब्लू चिप बेस्ट स्टॉक है उनकी यहाँ चर्चा की जा रही है। तो Nestle में भी आप देखेंगे बाइंग रेंज निकल के आ रही है, क्योंकि ये भी इसका भी प्राइस जो है यहाँ देखेंगे 2397 के नीचे चल रहा है। तो जब भी इसके नीचे चलेगा तो हम इसके नीचे बाई करके चलेंगे 30% लमसम और 70% का एस आई पी, कहाँ तक, टिल 2051, ठीक है, एस आई पी करके चलेंगे। और इसमें एक चीज़ का है थोड़ा सा दिक्कत Nestle में देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ एक डबल टॉप पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है। अगर 31 अक्टूबर की क्लोजिंग इसके नीचे होती है तो डबल टॉप का फॉर्मेशन हो जाएगा। फिर आपको इसके बीच में एस आई पी नहीं करना चाहिए। आपको जब तक प्राइस टू ज़ीरो फाइव वन के आसपास मिले तो ही खरीदना चाहिए। ये हमारी राय रही Nestle पे। इसका देखते हैं कि एनालिस्ट का इसमें मैक्सिमम टारगेट क्या निकल के आता है। तो आप देखेंगे Nestle का क्या कह रहा है, ठीक है, कोई नहीं, अब ये, ये दिखाते हैं। इसमें भी देखिए कि एनालिस्ट बहुत अच्छा बाइंग का रिकमेंडेशन नहीं दे रहे हैं और फिर भी यहाँ से Nestle का अगर ख़रीदते हैं तो आपको मिनिमम अपसाइड 12.68 का मिल सकता है और मैक्सिमम 3000 के स्तर देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। यहाँ ये रहा Nestle, तो Nestle कहीं ना कहीं आपका Asian Paint से अच्छा है, ठीक है। तो Nestle को हमने रख लिया रडार पे। अब इसके बाद इंडस बैंक को देखेंगे, ठीक है, IndusInd बैंक को, सॉरी इंडस इंड, IndusInd बैंक को देखते हैं दोस्तों। IndusInd बैंक के चार्ट जैसे ही ओपन होगा तो हम इस पर अपनी राय रखेंगे। ये भी बाइंग रेंज में है। तो जो भी निफ्टी के अच्छे स्टॉक हैं उनकी यहाँ पे केवल चर्चा की जा रही है दोस्तों, ठीक है। तो हम इस स्टॉक को जब देखते हैं दोस्तों तो यह भी 1413 के नीचे इसका प्राइस चल रहा है, तो इसमें 30% लमसम वही करेंगे और 70% का एसआईपी करेंगे कहाँ तक, 1166 तक, और स्टॉप लॉस बनाएंगे ग्यारह हज़ार ग्यारह सौ सोलह को, ठीक है, ट्रिपल वन सिक्स को स्टॉप लॉस बना के चलेंगे, ठीक है। तो बाइंग रेंज कहाँ से कहाँ हुई, 1413 के नीचे और ग्यारह सौ छाछठ के बीच के बीच, ठीक है। ये इसकी बाइंग रेंज हुई with the stop loss triple one six, okay. अब इसका एनालिस्ट का देखते हैं कि टारगेट कितना दे रहे हैं। तो एनालिस्ट का टारगेट चेक करते हैं दोस्तों। यहाँ देखिए एनालिस्ट जो है इसमें 87% कह रहे हैं कि बाइंग करके चलना चाहिए, ठीक है। और म्यूचुअल फंड की होल्डिंग पिछले क्वार्टर में बढ़ी है, रिटेल की भी होल्डिंग पिछले क्वार्टर में बढ़ी है। और इसका यहाँ से मिनिमम अपसाइड टारगेट जो 30% का निकल के आता है दोस्तों, IndusInd bank minimum upside target 30% का निकल के आता है और मैक्सिमम इसका लक्ष्य 2010 का निकल के आता है, ठीक है। मैक्सिमम लक्ष्य 2010 का निकल के आता है। तो ये रहा हमारा IndusInd बैंक। अब IndusInd बैंक के बाद जो है Titan बचा हुआ है, Titan की चर्चा की जाएगी। तो IndusInd बैंक भी हमारा एक अच्छा बाइंग हुआ। अब Titan को देखते हैं, T I T A N, Titan के चार्ट को देखते हैं क्या कहता है। जैसे ही Titan का चार्ट खुलेगा तो हाँ, तो Titan का चार्ट देखिए। अब देखिए Titan का चार्ट की यदि हम analysis करें तो हम पाते हैं कि यह स्टॉक जो है अभी बाइंग रेंज में नहीं आया है। इसका प्राइस 3311 के ऊपर है। जब भी इसका प्राइस 3311 के नीचे आएगा तो हम इसमें बाइंग करके चलेंगे with the stop loss two nine six seven, ठीक है। लेकिन इसमें एक थोड़ा सा संशय है, ये है कि जब भी इसकी क्लोजिंग मंथली इसके नीचे आ जाएगी दोस्तों, थ्री थ्री वन वन के नीचे अगर आती है तो इसमें डबल टॉप पैटर्न का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसको देखिएगा रडार पे ज़रा, इकतीस अक्टूबर को अगर इसकी क्लोजिंग इसके नीचे आती है तो थोड़ा सतर्क रहने की कोशिश कीजिए, तो इस स्टॉक में निवेश नहीं किया जाएगा, ठीक है। इस स्टॉक से दूर रहेंगे क्योंकि डबल टॉप पैटर्न गिरा के प्राइस को टू फाइव एट वन के स्तर तक लेके जा सकता है, ठीक है। अब इसमें हम एनालिस्ट का टारगेट देखते हैं, Titan का क्या निकल के आता है। तो Titan का यदि हम एनालिस्ट का टारगेट देखें तो इसमें 54 परसेंट ही केवल एनालिस्ट बाइंग करने के लिए कह रहे हैं। म्यूचुअल फंड की होल्डिंग देख रहे हैं इंक्रीज हुई है, रिटेल की भी होल्डिंग इंक्रीज हुई है पिछले क्वार्टर में। और यहाँ से मिनिमम टारगेट जो है आपको अपसाइड में 13 परसेंट को देखने को मिल सकते हैं और मैक्सिमम 5000 के टारगेट देखने को Titan में मिल सकते हैं, ठीक है। और Titan के अलावा अब एक बचा reliance, ठीक है। reliance की चर्चा कर लेते हैं दोस्तों। reliance इंडस्ट्रीज, reliance इंडस्ट्रीज का चार्ट ओपन हो रहा है, फिर हम कंक्लूड करेंगे कि कौन बेस्ट स्टॉक निकल के आया रडार पे। तो reliance इंडस्ट्रीज का जब हम चार्ट देखते हैं तो इसका भी प्राइस अभी जो है टू सिक्स थ्री वन के ऊपर है, इसलिए बाई करके अभी नहीं चलेंगे। जब भी इसका प्राइस टू सिक्स थ्री नाइन के नीचे आएगा और इसका स्टॉप लॉस आप रख सकते हैं two three seven eight, two six three nine पे आएगा तो थर्टी परसेंट का निवेश किया जा सकता है और इसके नीचे सेवेंटी परसेंट की एस I P करेंगे with the stop loss two three seven eight, ठीक है। इसकी ओवरव्यूज को देखते हैं तो आप देखेंगे कि इसमें एनालिस्ट जो सत्तर परसेंट बाई करके कह रहे हैं चलने के लिए, प्रॉफिट इसकी बढ़ी है, रेवेन्यू भी बढ़ा हुआ है, ठीक है। बाकी डिफरेंट पैरामीटर हैं और इसमें आप देख सकते हैं अपसाइड पोटेंशियल अगर यहाँ से भी आप खरीद के चलें तो आपको 21.59 का मिनिमम अपसाइड पोटेंशियल देखने को मिल सकता है और मैक्सिमम जो है उनतालीस सौ के टारगेट लॉन्ग टर्म में देखने को मिल सकते हैं एक से तीन साल के अंदर, ठीक है। ये हमारी राय रही डिफरेंट stocks पे। तो अभी हम किन stocks को इसमें हम अच्छा हमको लगा है तो पहला स्टॉक अच्छा लगा है bajaj finance, दूसरा Nestle और तीसरा जो है IndusInd बैंक, उसके बाद हम रखना चाहेंगे reliance को, ठीक है। ये स्टॉक जो है अपनी रडार पे रखना चाहिए। तो ऐसे ही कंटेंट के लिए आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगेन मैं डिस्क्लेमर दे रहा हूँ कि जो भी स्टॉक यहाँ डिस्कस किया गया है उसमें मेरा निवेश या मुझसे रिलेटेड लोगों का निवेश हो सकता है। किसी भी खरीदारी या बिकवाली से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की या अपने स्वयं के विवेक का इस्तेमाल करना ना भूलें। चलिए धन्यवाद, ये हमारी राय रही।
और हम अब क्लोज करते हैं। हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।